हेलो एवरीवन, मैं Anita Thakur और आज हम लोग हिस्ट्री का chapter 3 का, अ, 1.3 जो है उसको रीड करने वाले हैं, ठीक है। तो उसमें आप लोग को पता चलेगा किस तरह से disease जो थी उन्होंने हेल्प किया एरियाज़ को कंक्योर करने में, एरियाज़ को एनेक्स करने में, ठीक है। तो उसी के बारे में आज हम लोग पढ़ने वाले हैं। जैसा कि आप लोगों को पता है कि सिक्सटीन सेंचुरी के बाद जो यूरोपियन सेलर्स थे उनको ये था कि हम लोग को अलग-अलग वेज जो हैं वो मिलें जिससे कि हम लोग क्या करें, बहुत सारे एरियाज़ को एक्वायर कर लें, बहुत सारे एरियाज़ को अपने एरिया के साथ मिला लें। तो यूरोपियन सेलर्स जो थे उनको क्या मिल गया, एक सी रूट मिल गया जो कि एशिया से होके निकलता था और जो किसके साथ कनेक्ट होता था, अमेरिका के साथ कनेक्ट होता था। अब उन्होंने एशिया से सक्सेसफुली मतलब क्रॉस करके एशिया के वेस्टर्न ओशन को, तो वो कहाँ पर जाते थे, अमेरिका जाते थे और वहाँ पर trade करते थे वो, ठीक है। और उसके बाद यहाँ पे बताया गया बहुत से सें-, कुछ सेंचुरीज पहले क्या होता था, ये जो इंडियन ओशियन था उसको बसलिंग trade वाला ओशन कहा जाता था, जहाँ से गुड्स, पीपल, नॉलेज, कस्टम्स वगैरह जो थे वो मूव होते थे। लेकिन उस टाइम पर वाटर लेवल की क्रॉसिंग जो थी उसमें बहुत ज़्यादा क्राइसिस चल रहे थे, बहुत ज़्यादा मतभेद चल रहे थे इनके बीच में, जिसकी वजह से ये कुछ लोगों को सिल्क रूट के बारे में ना पता होने की वजह से ये लोग यहाँ से इंडियन ओशन से क्रॉस होके नहीं जाते थे। इंडियन सब कॉन्टिनेंट जो था वो सेंट्रल था, मेन पॉइंट था जहाँ से सभी ट्रेडर्स को होके निकलना होता था। मतलब जैसे मान लीजिए यहाँ पर यूरोप है तो ये बीच में इंडिया है, इधर अमेरिका है, या कहीं और भी लगा लो आप लोग, मतलब इनको trade करने के लिए यहाँ से होकर ही निकलना पड़ता है, किसी भी लेवल पे कहीं पर भी जाना हो तो उनको इंडिया से होकर निकलना पड़ता था। तो अब उन्होंने यही देखा कि हम लोगों को क्या करना है, हम लोगों को इंडिया को सबसे पहले कंक्योर करना होगा, उसके बाद हम लोग बाकी वाले नेशंस का सोचेंगे। तो अब यूरोपियंस जो थे वो चाहते थे कि हम लोगों को उनके एक्सपेंशन में सबसे ज़्यादा जो मतलब, अ, एंट्री पॉइंट था जो उनका वो इंडिया ही था, और उनको ये था कि अब हम लोग को क्या करना है, कुछ ऐसी पार्ट्स को अपने साथ मिलाना है जो हमारी हेल्प करें ताकि हम लोग अनदर पार्ट्स को भी कंक्योर कर सकें, ठीक है। जब अमेरिका की, अ, डिस्कवरी नहीं हुई थी, जब एम-, यूरोपियन नेशंस को ये पता नहीं था कि अमेरिका भी एक नेशन है या फिर वहाँ से भी trade कर सकते हैं, उनके साथ रेगुलर कॉन्टैक्ट नहीं थे, तो उस टाइम पर कुछ सालों तक जो मतलब अमेरिका था वो कट ऑफ रहा बहुत सारे नेशन से। जब उसकी मतलब, अ, डिस्कवरी हुई थी, जब वो न्यूली फॉर्म हुआ, सिक्सटीन सेंचुरी के बाद देखा गया उसकी जो बहुत ज़्यादा ज़मीन थी, बहुत ज़्यादा क्रॉप जो थी वो ख़राब होना शुरू हो गई, जिससे कि वहाँ पर उनकी जो क्रॉप थी, उनके जो, अ, रिसोर्सेज थे वो मिनरल्स में ट्रांसफॉर्म हो गए। बाद में देखा गया कि उन्होंने ट्रांस, अ, मतलब trade जो था वो क्रॉप्स को छोड़ के किसका trade करना शुरू कर दिया, मिनरल्स का। और हर हर एक पर्सन जो था वो किस पर डिपेंड होना शुरू हो गया, मिनरल्स पर। प्रीशियस मेटल्स की अगर हम लोग बात कर रहे हैं, अगर स्पेशली बात करें सिल्वर की, तो वहाँ पर मैक्सिमम जो आ, क्या बोलते हैं उसको सिल्वर की माइनिंग वगैरह जो थी वो कौन कौन से एरियाज़ में आ, होती थी? पीरू और मैक्सिको जो कि आज के ज़माने के नाम है इन सिटीज़ के। तो उन्होंने यूरोपियन वेल्थ को बहुत ज़्यादा इन्हांस किया मतलब बहुत ज़्यादा हम लोग बोल सकते हैं आ, उनको इन्हांस किया बहुत ज़्यादा उनको बढ़ावा दिया। और इंडिया सॉरी यूरोपियन नेशंस को एशिया के साथ trade के लिए भी प्रोत्साहन दिया। अब ये जो लेजेंड थी मतलब यूरोपियन नेशंस जो थे वो सेवनटीन सेंचुरी में देखा गया। अब वो साउथ अमेरिका की फेबल्ड वेल्थ को भी लूटना चाहते थे। मतलब जो साउथ अमेरिका के पास जितनी भी आ, हम लोग बोल सकते हैं एक रिनाउंड वेल्थ थी उनके पास बहुत जानी मानी बोला जाता था कि साउथ अमेरिका जो है उसके पास बहुत ज़्यादा वेल्थ है। तो वो भी उन्होंने लूटने का पूरा प्लान बना लिया था। उस टाइम पर उन्होंने देखा कि हम लोगों को एल्ड्रेडो का फेबुलस सिटी जो है गोल्ड की, उसको सबसे पहले क्या करना होगा, ढूंढना होगा, ताकि हम लोग क्या कर सकें, वहाँ से गोल्ड को लेके अपनी कंट्री में आए, ठीक है? देन उसके बाद पोर्टुगीज और स्पेनिश जो थे, वो उस टाइम के मेन हम लोग बोल सकते हैं क्लोनलाइजर्स थे, जो क्लोनीज लगा रहे थे अलग अलग जगह पर। उनके पास सिर्फ और सिर्फ आ, हम लोग ये नहीं बोल सकते कि आर्म्स ही नहीं थी या फिर उनके पास फायर पावर ही नहीं थी, पावरफुल वेपन्स ही नहीं थे, फायर पावर्स ही नहीं थे। साथ ही साथ उनके पास क्या थे, उनके पास जर्म्स भी थे। मतलब ये जो नेशंस थे, ये जो क्लोनलाइजर्स थे, ये किंगडम्स ऐसे थे जिनके पास पावरफुल वेपन्स और फायर पावर के अलावा जर्म्स थी, disease थी। और वो कौन सी disease थी, स्मॉल पॉक्स थी, जिसने क्या करना शुरू कर दिया, हर एक पर्सन को अपनी चपेट में लेना शुरू कर दिया। और ये कोई थोड़े समय के लिए नहीं थी, ये बहुत लंबे समय तक चलती रही। और आप लोगों को अच्छी तरह से पता है, अगर कोई वेपन होगा उसको हम डिस्ट्रॉय कर सकते हैं, फायर पावर पावर को भी हम लोग डिस्ट्रॉय कर सकते हैं, बच सकते हैं इन सभी चीज़ों से, लेकिन हम लोग जर्म से नहीं बच सकते। जैसा कि आप लोग को पता है आज के टाइम पर कोविड नाइन्टीन जो है वो ऑल ओवर द वर्ल्ड एक पेंडेमिक जो disease जो है वो मूव ऑन हो रही है, उससे कोई भी नहीं बच सकता। क्यों? क्योंकि वो एक disease है, एक जर्म है, ठीक है। तो वही चीज़ यहाँ पे बताई गई है। बहुत देर तक ये जो आ, हम लोग बोल सकते हैं अमेरिका के जो ओरिजिनल इनहेबिटेंट्स थे, जो अमेरिका के वहाँ पे लोकल पॉपुलेशन थी, वो उनका इम्यून सिस्टम जो था वो इतना ज़्यादा स्ट्रॉन्ग नहीं है। जैसा कि कोविड नाइन्टीन के लिए बोला जा रहा है कि इम्यून सिस्टम का स्ट्रॉन्ग होना बहुत ही नेसेसरी है अगर इससे फाइट करनी है तो। तो अमेरिका के लोग जो थे उनकी भी इम्यूनिटी जो थी वो इतनी स्ट्रॉन्ग नहीं थी, जिसकी वजह से ये disease जो कि यूरोप से आई थी वो पूरी की पूरी मतलब क्या होना शुरू हो गया, पूरी उन्होंने लाइफ जो थी वो स्पॉइल कर दी, ठीक है। उसके बाद स्मॉल पॉक्स जिसके हम बात बात कर रहे हैं वो एक डेडली किलर की तरह वर्क कर रहा था। मतलब कि उसने जैसे कोविड नाइन्टीन एक डेडली किलर चल रहा है ना, ये पहले भी ऐसी कुछ disease आ चुकी हैं और हंड्रेड ईयर्स या कुछ ईयर्स पहले ये disease आती हैं और फिर कुछ सालों तक पूरा मतलब एक डेडली किलर की तरह बिहेव करके आफ्टर दैट ये वापस चली जाती हैं, ठीक है। और उसके बाद यहाँ पे बताया गया है एक बार जब ये इंट्रोड्यूस हो जाए किसी भी कॉन्टिनेंट में तो फिर वो पूरे हर एक कॉन्टिनेंट को टच करती, जैसे कोविड नाइन्टीन। अगेन मैं उसी का इंस्टेंस दूँगी क्योंकि उसने भी पूरे वर्ल्ड को इस टाइम अपनी चपेट में ले रखा है। तो उसने क्या किया, अफ्रीका की जितनी भी कम्युनिटीज़ थी उन सभी को मार दिया और ईज़िली उनके पास एक रास्ता मिल गया उनको कि वो अफ्रीका को अपने अंडर मिला सकते थे। अब जो बात मैं आप लोग को पहले बता चुकी हूँ, अगेन यहाँ पे बताई गई है, गन्स को हम लोग छीन सकते हैं, कैप्चर कर सकते हैं, लेकिन ये जो स्मॉल पॉक्स है, disease है, उसको हम लोग कंक्योर नहीं कर सकते, उसको हम लोग पकड़ नहीं सकते, उससे हम लोग निजात नहीं पा सकते, क्योंकि वो हमारे इम्यून सिस्टम पर क्या करती है, वो हमारे इम्यून सिस्टम पर हार्म करती है, उसी को डिस्ट्रॉय करती है। और नाइनटीन सेंचुरी तक देखा गया पॉवर्टी और हंगर जो था वो यूरोप में बहुत कॉमन हो गया ड्यू टू disease, और बहुत सिटीज़ जो थी वो बहुत ज़्यादा क्राउडेड हो गई due to deadly killer small pox, ठीक है। और उसकी वजह से देखा गया कि बहुत सारी अनदर disease जो थी वो भी वाइड स्प्रेड होना शुरू हो गई। अब रिलीजियस कन्फ्लिक्ट्स जो थे वो कॉमन हो गए, ठीक है। रिलीजियस कन्फ्लिक्ट का मतलब क्या हुआ, हिंदूज जो थे वो मुस्लिम से लड़ना शुरू कर दिया, एक भिड़ंत जो था, भिड़ंत वो स्टार्ट हो गया, मतलब लड़ाई झगड़े शुरू हो गए। तो ये रिलीजियस डिसेंटर्स जो थे, डिसेंटर्स का मतलब होता है बच्चे एक ऐसा पर्सन जो रिलीजियस बिलीफ्स और प्रैक्टिसेस को ओबे करने से मना करता है, रिफ्यूज़ करता है कि मैं इन रिचुअल्स को नहीं मानूँगा, ओबे नहीं करूँगा, ठीक है। तो उनको प्रोसिक्यूट करा जाने लगा, उनको मार दिया जाने लगा, उनको मतलब या तो मार दिया जाता या फिर उनको इम्प्रिजन में डाल दिया जाता। और उसके बाद बहुत सारे, बहुत से सालों के बाद देखा गया यूरोप और अमेरिका जो थे वो उनने स्टेबल होना शुरू किया। और उसके बाद देखा गया एटीन सेंचुरी में प्लांटेशन वर्कर्स जो थे उनसे ऐसे काम करवाया जाता जैसे कि वो स्लेव्स हैं। कौन, ये कौन से लोग थे? ये अफ्रीका के लोग थे जिन्होंने इस disease की चपेट में आने के बाद उनको कैप्चर कर लिया था और उनसे किस चीज़ की कल्टीवेशन करवाई जाती थी, कॉटन को ग्रो करवाते थे और शुगर्स, शुगर कैन की खेती करवाते थे वो, ठीक है। और जो कि कहाँ पर उसका मार्केट लगाया जाता था, यूरोपियन मार्केट्स की प्रोडक्शन के लिए उनसे ये क्रॉप प्रोडक्शन जो थी वो करवाई जाती थी। और उसके बाद एटीन सेंचुरी तक देखा कि थोड़ा सिस्टम ठीक हो रहा था। अब चाइना और इंडिया जो थे वो वर्ल्ड की सबसे रिचेस्ट कंट्रीज़ थी, क्योंकि बाकी वाले नेशंस जो थे वो सारे इस disease की चपेट में आ चुके थे, सिर्फ इंडिया और चाइना जो थे इनसे बचे हुए थे। इसीलिए इस बार का कोविड नाइन्टीन जो है वो चाइना से स्टार्ट होकर इंडिया तक पहुँच गया, <laughs> ठीक है। तो और उसके बाद यहाँ पे क्या बताया गया कि ये एशियन trade में सबसे हाईएस्ट रैंक पे थे, ठीक है। कौन? इंडिया और चाइना जो थे वो हाईएस्ट रैंक पे थे क्योंकि रिचेस्ट कंट्री थी वर्ल्ड की। और फिफ्टीन सेंचुरी में देखा गया अब चाइना का जो ये मतलब आ, क्या बोलते हैं उसको, trade का जो एरिया था उसके ऊपर सर्टेन रिस्ट्रिक्शंस लगा दिए कि वो सी रूट से अब मतलब दूसरे नेशंस के साथ कॉन्टैक्ट फॉर्म नहीं कर सकता, उसको आइसोलेशन में डाल दिया गया, ठीक है। तो उससे क्या हुआ, चाइना का जो ट्रेडिंग में रोल था वो रिड्यूस होना शुरू हो गया।
उनका रोल जो था वो डिक्लाइन होना शुरू हो गया, जिससे कि ज़्यादा इंपॉर्टेंस जो थी वो किसको मिलना शुरू होगी, अमेरिका को मिलना शुरू होगी। अब चाइना और इंडिया एक दूसरे के साथ इंटरकनेक्टेड थे। कैसे इंटरकनेक्टेड थे? चाइना जो था वो मोस्टली प्रोडक्ट्स को प्रोड्यूस करता और उसकी जितनी भी कंजप्शन थी वो कहाँ होती थी? इंडिया में होती थी, ठीक है। अब इंडियंस जो थे वो डिपेंडेंट हो गए अदर नेशंस पे कि वो हमारी कंजप्शंस को फुलफ़िल करें, हमारी डिमांड्स को फुलफ़िल करें, इसलिए अमेरिका को एक वे मिल गया अपनी इकोनॉमी को एक्सपैंड करने का। तो उन्होंने क्या करना शुरू कर दिया, अब अफ्रीका ने वर्ल्ड trade को वेस्ट वर्ल्ड की तरफ मूव करना शुरू कर दिया, जिससे अब यूरोप जो था वो वर्ल्ड trade का एक इकोनॉमिक हब जो था वो कम्प्लीटली बन गया। ओके, आई होप आप लोगों को समझ में आया होगा। Thanks for listening and may God bless you all.